हेलो दोस्तों, मेरे चैनल FILMI STORIES में आपका स्वागत है। आज बात होगी उस बेजोड़ अदाकारा की जिसने हिंदी सिनेमा में बस 11 फिल्में ही की, मगर उस दौर की टॉप हीरोइनों में उनका नाम लिया जाता था। इस अभिनेत्री का दर्दनाक अंत जानकर आप चौंक उठेंगे। शम्मी कपूर की 1962 में एक मशहूर फिल्म आई थी प्रोफेसर। उस फिल्म में नजर आने वाली खूबसूरत अभिनेत्री kalpana mohan थी, जिनकी जानकारी आज हम देने जा रहे हैं। 18 जुलाई 1946 के दिन श्रीनगर में उनका जन्म हुआ था। पिता अवनी मोहन जो फ्रीडम फाइटर थे, उनकी दोस्ती जवाहरलाल नेहरू से थी। कम ही लोगों को पता होगा कि उनका असली नाम अर्चना था, जिसे बाद में उन्होंने बदलकर कल्पना कर लिया था। बचपन से ही कल्पना को कथक सिखाया जाता था। कुछ सालों बाद तो उनका इतना नाम हो गया कि राष्ट्रपति भवन में कोई कार्यक्रम होता तो नेहरू जी कल्पना को ही प्रस्तुति देने के लिए बुलाया करते थे। वैसे कल्पना के हिंदी सिनेमा में आने का किस्सा बड़ा रोचक है। कथक की वजह से ही उनको ये मौका मिला। हुआ ये कि एक बार उनका डांस प्रोग्राम हो रहा था। किस्मत से उस समय अभिनेता बलराज साहनी और लेखिका इस्मत चुगताई भी वहीं मौजूद थे। दोनों ने कल्पना का कथक देखा और उनकी खूबसूरती के मुरीद हो गए। कार्यक्रम खत्म हुआ तो दोनों ने कल्पना को अपने पास बुलाया और बोले कि फिल्मों में काम करोगी? कल्पना ने हाँ कहा तो दोनों ने बंबई बुला लिया। कल्पना बंबई चले आई और यहां उनको पहली फिल्म पिकनिक का ऑफर मिला, जो इस्मत के पति शहीद लतीफ बना रहे थे। पिकनिक के सेट पर शक्ति सामंता की नजर कल्पना पर पड़ी तो उन्होंने फौरन अपनी फिल्म नॉटी बॉय में उनको साइन कर लिया, जिसे वो किशोर कुमार के साथ बना रहे थे। जैसे ही नई खूबसूरत हीरोइन की बात फिल्म मेकर लेख टंडन तक पहुंची तो उन्होंने फौरन अपनी फिल्म प्रोफेसर में कल्पना को ले लिया। नॉटी बॉय तो खास नहीं चली, लेकिन प्रोफेसर ने सफलता के झंडे गाड़ दिए और कल्पना हिट हो गई। इसके बाद तो उन्होंने प्रदीप कुमार के साथ सहेली, फिरोज खान के साथ तस्वीर और तीसरा कौन, देव आनंद के साथ तीन देवियां जैसी हिट फिल्में दी। प्रोफेसर और तीन देवियां जैसी सुपरहिट फिल्मों के जरिए कल्पना 60 के दशक में बड़ी बड़ी हीरोइनों के लिए खतरा बन चुकी थीं। इसकी वजह उनका बेहतरीन डांसर होने के साथ साथ बेजोड़ अदाकारा होना भी था। एक फिल्म में तो उन्होंने मधुबाला जैसी हीरोइन तक को रिप्लेस कर दिया था, जो बहुत बड़ी बात थी।
उनके कुछ गीत तो बहुत मशहूर हुए। इनमें खुली पलक में झूठा गुस्सा, बंद पलक में प्यार, या ए गुलबदन ए गुलबदन फूलों की महक कांटों की चुभन, या फिर मैं चली मैं चली ये ना पूछो किधर ये ना पूछो कहाँ, या फिर आवाज देकर हमें तुम बुलाओ, मोहब्बत में इतना न हमको सताओ। इन गीतों ने तो कामयाबी का रिकॉर्ड तोड़ दिया था। दोस्तों, इतनी बेजोड़ अदाकारा का अंत बहुत दर्दनाक हुआ। शम्मी कपूर की वजह से इनका अच्छा खासा करियर डूब गया। उस दौर में शम्मी हिंदी सिनेमा का बहुत बड़ा नाम हुआ करते थे। उनकी और कल्पना की जोड़ी प्रोफेसर में बहुत हिट हो गई थी। डायरेक्टर ने फिर से दोनों को साथ काम करने को कहा तो शम्मी कपूर ने साफ इनकार कर दिया। उन्होंने कहा कि कल्पना सनकी है और वो उनके साथ कभी काम नहीं करेंगे। बस उनकी देखा देखी दूसरे अभिनेता भी कल्पना से दूरी बनाने लगे। वहीं डायरेक्टर भी उनको लेने से कतराने लगे। कल्पना का करियर अचानक डूबने लगा तो वो सदमे में आ गईं और उनको गंभीर डिप्रेशन की बीमारी ने घेर लिया। इसी बीच उनकी दोस्ती मशहूर लेखक सचिन भौमिक से हो गई। कल्पना ने डूबते करियर का गम भुलाने के लिए सचिन से शादी कर ली और फिल्मों से दूरी बना ली। मगर डिप्रेशन से जूझ रही कल्पना का सचिन ने भी साथ नहीं दिया और कुछ समय बाद उनको तलाक दे दिया। इसके बाद कल्पना ने एक नेवी अफसर से 1967 में शादी की और दोनों की एक बेटी प्रीति हुई। मगर इस बार भी उनको सिर्फ दर्द ही मिला। उनके ससुर और पति की नजर उनके बंगले पर थी। वो कल्पना का बंगला अपने नाम करने को कहने लगे। कल्पना ने मना कर दिया तो पति ने 1972 में उनको तलाक दे दिया। अब कल्पना फिर से अकेली हो गई और अपनी बेटी प्रीति के साथ पुणे में गुमनाम जिंदगी जीने लगी। 2007 की बात है, उनको चेस्ट इन्फेक्शन हो गया और इसके बाद पूरे शरीर को लकवा मार गया। जांच हुई तो पता लगा कि उनको खतरनाक कैंसर हो गया था। इस बीमारी ने उनको चलने फिरने के काबिल भी नहीं रखा और उनका जीवन नरक में बदल गया। 5 साल तक वो कैंसर का दर्द झेलती रहीं। धीरे धीरे उनकी हालत और ज्यादा खराब होने लगी। 3 दिसंबर 2011 को वो सांस नहीं ले पा रही थी। फौरन उनको अस्पताल ले जाया गया, जहां पता लगा कि उनको गंभीर निमोनिया हो गया था। 10 दिन तक अस्पताल में भर्ती रहने के बाद जैसे ही उनको घर लाया गया, फिर उनकी तबीयत बिगड़ गई। दोबारा उनको अस्पताल ले जाया गया, जहां उनको वेंटिलेटर पर रखा गया। 15 दिन तक जिंदगी के लिए जंग लड़ते लड़ते आखिरकार 4 जनवरी 2012 के दिन kalpana mohan की मौत हो गई।
दोस्तों, आपको kalpana mohan की कौन सी फिल्म याद है, हमें कमेंट में ज़रूर बताइएगा। ऐसी ही और स्टोरीज को जानने के लिए आप मेरे चैनल FILMI STORIES को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। बस बेल आइकन दबाना मत भूलिएगा।